यार ऐसा अगर जीवन परिचय लिखोगे ना तो टीचर खुश होके नंबर देंगे। अब टीचर को खुश कैसे करना है, आपको इम्प्रेस कैसे करना, तो ये तो पूरा जब आप जीवन परिचय इसको पढ़ेंगे उसके बाद ही समझ में आएगा, जब देखेंगे कि आपको टीचर को खुश करके कैसे आप उसे 9 नंबर चूसेंगे, क्योंकि 9 नंबर का जीवन परिचय होता है ना, हिंदी का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है जीवन परिचय, और ये 9 नंबर आपको छापना है जाके पेपर में। जी हाँ, 9 नंबर ये आपको छापना है, 9 अंक, 9 अंक भाई साहब आपको लेके आना है, कुछ भी हो जाए हिंदी में 9 नंबर। तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। और ये जीवन परिचय आपके पिछले साल बोर्ड में पूछा गया था, इस बार भी बोर्ड परीक्षा में पूछा जा सकता है, इसलिए आप इस जीवन परिचय को जरूर पूछ मतलब पढ़ लीजिए। और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं उसको भी आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, टेंशन ना लीजिए। लगातार क्लास दे रहे हैं यार, टीचर खुश कर देना है, बिना पढ़े कैसे पास हो जाना है, किन किन चीज़ों को देखकर एग्जामिनर ज़्यादा नंबर देते हैं, तो इन सब सारे वीडियोज जो होते हैं आपको लगातार प्रोवाइड करेंगे। हम कल से आपको कम से कम 25 वीडियोज लेके आएंगे, 20 से 25 वीडियोज लेके आएंगे आपके एग्जाम तक। आपके एग्जाम तक वादा कर रहे हैं कि 20 से 25 वीडियो लेके आएंगे और आपको बस पढ़ते रहना है दिन भर। भाई साहब आप हिंदी पढ़िए, फिजिक्स पढ़िए, केमिस्ट्री पढ़िए, बायोलॉजी पढ़िए, जो मन में आया यार वो पढ़िए, मैं, मैं पढ़ाऊंगा, टेंशन ना लीजिए। लगातार वीडियोस देंगे यार, बिल्कुल पढ़ते रहिए, टीचर्स खुश करते रहिए और एग्जाम नंबर लेते रहिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे। तो ये जो निबंध है, आ, ये निबंध किसके ऊपर रहने वाला है, तो ये स्वच्छता अभियान की सामाजिक सा, साथ करता है, यानी कह सक, स, आ, कह सकते हैं कि स्वच्छता अभियान पर ही है, ठीक है ना, जन जन का कल्याण, ठीक है ना। तो ये जो स्वच्छता निबंध पर अभियान आता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है, इसलिए आप लोग तैयार कर लीजिएगा। देखिए एग्जामिनर क्या देखता है, जब आप लिखिएगा ना उसके पहले आपको इस प्रकार से आपको डाल लेना है, शीर्षक डालिएगा वीआईपी, और फिर एक फिगर बना लीजिए यार, चित्र बढ़िया। देखिए दो चश्मा कुछ नहीं करना है भाई, गोला यहाँ पे लगाना है, दो गोले लिखने हैं, बीच में दो डंडी और बगल में एक यहाँ से घुमा देना है यहाँ तक, और एक यहाँ से यहाँ तक घुमा देना है। तो टीचर खुश हो जाएगा, अरे साला यार ये बंदा लिखा क्या है एक्चुअली में, वो देखेगा तो भकचकिया जाएगा, यार ये तो बहुत चौचक लिखा है बंदा। तो फिर वो एग्जामिनर तुरंत इस पे आपको 2 नंबर दे देगा, 2 से 3 नंबर दे दिया, कह दिया भाई सब बनाने का आपको 2 से 3 नंबर दे दे रहे हैं, ठीक ना। आप बना सकते हैं बनाना है तो, क्योंकि इससे थोड़ा सा आ, अलग ही प्रभाव पड़ेगा एग्जामिनर के ऊपर। उसके बाद आपको एक कदम स्वच्छता की ओर आपको लिख देना है उसके नीचे। फिर संकेत बिंदु, आप किसके किसके बारे में लिख रहे हैं, तो हम लोग प्रस्तावना और स्वच्छता से तात्पर्य और उपसंहार के बारे में लिख रहे हैं। जो पॉइंट लिख रहे हैं उसको आपको संकेत बिंदु में जरूर लिख देना है। और बच्चे यही गलती करते हैं कि वो लोग संकेत बिंदु में कुछ नहीं लिखते, बस छापते हुए चले जाते हैं। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है भाई साहब, आपको बढ़िया प्रस्तावना देना है, फिर उसके बारे में लिखना है कि क्या तात्पर्य है, स्वच्छता क्यों जरूरी है, और उपसंहार उसको कैसे खत्म किया जा सकता है, मतलब कि स्वच्छता को नहीं, गंदगी को कैसे खत्म किया जा सकता है और स्वच्छता को सब कैसे अपनाएंगे। तो इसको इस प्रकार से आपको लिखना है। क्लियर है ना? थोड़ा सा अपने आप को मैं छोटा कर लूँ ताकि आपको अच्छे से ये दिख पाए, या फिर हाइड भी कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं अपने आप को, ठीक है ना। चलिए अब आपको मैं आशा करता हूँ कि सारी चीज़ें प्रॉपर वे में दिखाई दे रही होगी। दिखाई दे रहा है? चलिए तो यहाँ पे सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना। अब प्रस्तावना में क्या लिखेंगे? यह सर्वविदित है कि 2 अक्टूबर भारतवासियों के लिए कितने महत्व का दिवस है। आप लिख सकते हैं इस प्रकार से, यानी 2 अक्टूबर के दिन क्या होता है, तो 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाती है। इस दिन हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म हुआ था और इस युग पुरुष ने भारत सहित पूरे विश्व को मानवता की नई राह दिखाई, ठीक है ना। तो आप लिखेंगे कि यह सर्वाधित है, यानी कि यह सब जानते ही है, यह सार्वभौमिक सत्य है कह सकते हैं, क्योंकि सब जानते हैं ना यार। 2 अक्टूबर के दिन भारतवासियों के लिए बहुत महत्व का दिन होता है। इस दिन हमारे महात्मा गांधी यानी हमारे राष्ट्र पिताजी महात्मा गांधी जी का क्या हुआ था, जन्म हुआ था, ठीक है ना। उसके बाद आपको क्या लिखना है यहाँ पे, उसके बाद लिखेंगे प्रत्येक वर्ष की भांति इस वर्ष 2021 में भी 2 अक्टूबर को, को समसम्मान गांधी जी को याद किया गया। अब भाई साहब यहाँ पे 2022 कर दीजिए। इस वर्ष 2022 में भी 2 अक्टूबर को ससम्मान गांधी जी को क्या किया गया, याद किया गया। लेकिन स्वच्छता अभियान की शुरुआत के कारण इस बार यह दिन और भी विशिष्ट रहा, जो कि स्वच्छता अभियान कब लॉन्च किया गया था, 2014, 2014 से इसको लॉन्च किया गया था, लाया गया था स्वच्छता, स्वच्छ भारत अभियान। अब स्वच्छता से तात्पर्य क्या है, इसको आप लोग, आप लोगों को लिखना है। क्या लिखेंगे, स्वच्छ भारत अभियान एक राष्ट्र स्तरीय अभियान है। गांधी जी की 145वीं जयंती के अवसर पर माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने इस अभियान के आरंभ की घोषणा की की घोषणा की। प्रधानमंत्री जी ने 2 अक्टूबर 2014 को राजपथ पर जनसमूह को संबंधित संबोधित करते हुए सभी राष्ट्रवासियों को स्वच्छ भारत अभियान में भाग लेने और इसे सफल बनाने की अपील की। यह अभियान साफ सफाई की दृष्टि से अब तक का सबसे बड़ा स्वच्छ अभियान रहा है। यह अभियान सफाई की दृष्टि से अगर देखें, साफ सफाई की दृष्टि से, तो अब तक सबसे बड़ा और स्वच्छ अभियान रहा है। कौन सा? भारत स्वच्छता मिशन।
ठीक है ना। प्रधानमंत्री जी की इच्छा स्वच्छ भारत अभियान को एक जन आंदोलन बनाकर देशवासियों को गंभीरता से इससे जोड़ने की है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने 2 अक्टूबर के दिन सर्वप्रथम गांधी जी को राजघाट पर श्रद्धांजलि अर्पित की और उसके बाद नई दिल्ली स्थित वाल्मीकि बस्ती में जाकर झाड़ू लगाई। यह बस्ती गांधी जी का सबसे प्रिय स्थान है। उसके बाद एक यहाँ पे दिया गया line, clean city green city, यह है, यही है मेरा ड्रीम सिटी। यहाँ पे एक लाइन क्या दिया गया, क्लीन सिटी ग्रीन सिटी, यही है मेरा ड्रीम सिटी। अब यहाँ पे नीचे क्या लिखेंगे, प्रधानमंत्री जी ने पाँच साल में देशों को, देश को साफ सुथरा बनाने के लिए लोगों को शपथ दिलाई कि न मैं गंदगी करूंगा और न ही गंदगी करने दूंगा। उन्होंने कहा कि हर व्यक्ति साल में सौ घंटे का श्रमदान करने की शपथ ले और सप्ताह में कम से कम दो घंटे सफाई के लिए निकाले, तभी तो अपना भारत स्वच्छ होगा। और भाई साहब आपको भी ध्यान देना है और सफाई करनी चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद क्लीन इंडिया मिशन आई, जो कि एक नई वेबसाइट है। इस अभियान पर लगभग दो लाख करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान लगाया गया है। इसके तहत ही क्लीन इंडिया नाम से एक नई वेबसाइट की शुरुआत की गई और फेसबुक जैसी प्रसिद्ध नेटवर्किंग साइट के माध्यम से भी लोगों को इससे जोड़ा गया। ट्विटर भी, ट्विटर पर भी भाई क्लीन इंडिया के नाम से एक ऐप का शुभारंभ किया गया। प्रत्येक नागरिक की सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित करने हेतु प्रधानमंत्री जी ने सभी से अपील की थी कि लोग सर्वप्रथम गंदगी यानी कि सर्वप्रथम गंदी जगह के फोटो नेटवर्किंग साइट पर अपलोड करें और फिर उस स्थान को साफ करके उसकी वीडियो तथा फोटोज को अपलोड करें। अब यहाँ पे महत्वपूर्ण व्यक्तित्व के रूप में आप हेडिंग डालेंगे, क्या लिखेंगे, इस अभियान में प्रधानमंत्री जी ने प्रसिद्ध व्यक्तियों को भी शामिल किया। उन्होंने इसके लिए नौ लोगों को नॉमिनेट किया। किसको किसको नॉमिनेट किया था? इन नौ व्यक्तियों में से अनिल अंबानी, सचिन तेंदुलकर, सलमान खान जो सलमान खान है वो, प्रियंका चोपड़ा, बाबा रामदेव, कमल हसन, मृदुला सिन्हा और शशि थरूर और साजिया इल्मी आदि शामिल हैं इसमें। इसके अंतर्गत उन्होंने टीवी सीरियल तारक मेहता का उल्टा चश्मा की पूरी टीम को नॉमिनेट किया। उन्होंने कहा कि ये सभी लोग स्वच्छता अभियान के लिए काम करें और नए नए नौ लोगों को नॉमिनेट करें, जो पुनः नौ नए लोगों को नॉमिनेट करेंगे। यानी कि इसमें श्रृंखला बनाई गई कि हर एक लोग नौ नौ लोगों को जोड़ेंगे इससे।
उनका मानना है कि इस तरह नौ नौ लोगों की चैन बनती जाएगी और स्वच्छता एक अभियान न रहकर एक आंदोलन बन जाएगा। केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री की गंद प्रधानमंत्री की गंदगी मुक्त भारत की संकल्पना अच्छी है। संपूर्ण विश्व में भारत को अर्थव्यवस्था, तरक्की, ताकत और प्रतिभा के साथ साथ एक गंदा देश भी माना जाता था, लेकिन अब नहीं माना जाएगा। हमारे भारत में, हमारे भारत को देश का चिड़िया कहा जाता है, ठीक है ना, कहा जाता था, लेकिन यहाँ से तो चिड़िया उड़िया उड़ गई हैं, यानी कि सोना वोना जो था वो लूट ले गए थे, लेकिन अब धीरे धीरे फिर इसको बनाने की कोशिश किया जा रहा है। हमारे देश, हमारे भारत देश में कहा गया है कि मन चंगा तो कटौती गंगा, यानी कि यह सत्य है कि चरित्र की शुद्धि और पवित्रता बहुत आवश्यक है, लेकिन बाहर की सफाई भी उतनी ही आवश्यक है। यदि हमारे चारों ओर का परिवेश स्वच्छ नहीं होगा तो मन भी शुद्ध नहीं रह सकेगा। अस्वच्छ परिवेश का प्रतिकूल प्रभाव हमारे मन पर भी पड़ता है। जिस प्रकार एक स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है, उसी प्रकार एक स्वस्थ और शुद्ध व्यक्ति शुद्ध व्यक्तित्व का विकास भी स्वच्छ और पवित्र परिवेश में ही संभव है, ठीक ना। फिर यहाँ पे आप लिख सकते हैं, आ, अगर आपको इसको लिखना है तो आप और लिख सकते हैं। यहाँ पे कुछ पॉइंट है कि क्या लिखेंगे, देख लीजिए, ये भी देख लीजिए। अपने भाषण में प्रधानमंत्री जी ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के एक आकलन का हवाला देते हुए कहा है कि गंदगी के कारण औसत रूप से प्रत्येक भारतीय को प्रतिवर्ष लगभग पैंसठ सौ का अतिरिक्त बोझ उठाना पड़ता है। ठीक है, इस प्रकार देखा जाए तो हम स्वच्छ रहकर इस आर्थिक नुकसान से बच सकते हैं। अब उपसंहार में आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि इस अभियान का सार यही है कि वर्तमान में स्वच्छता हमारे लिए एक बड़ी आवश्यकता है। बदलाव के इस दौर में यदि हम स्वच्छता के क्षेत्र में पीछे रह गए तो आर्थिक उन्नति का कोई महत्व नहीं रह जाएगा। हमारे प्रधानमंत्री ने 15 सितंबर 2014 को मेक इन इंडिया अभियान की भी शुभारंभन किया, जिसका लक्ष्य भारत को मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में श्रेष्ठ बनाना है। हमें अपने दैनिक जीवन में तो सफाई को एक आंदोलन की तरह शामिल आ, करके करने की जरूरत ही है, साथ ही इसे एक बड़े स्तर पर भी देखने की जरूरत है, जिससे हमारा पर्यावरण भी क्या रहे, स्वच्छ रहे। तो यहाँ पे और इसको लिख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन आप उतना भी लिख देंगे तो काम हो जाएगा।
इस प्रकार से आपको क्या लिखना है, आपको निबंध लिखना है जो कि आपके बोर्ड में आएगा। और अगर इस प्रकार से अगर आप निबंध लिख दिए तो भाई साहब आपको एग्जामिनर फुल मार्क्स देगा। हालांकि इसको मैंने पूरा नहीं दिया क्योंकि आप अगर ट्वेल्थ में है, टेंथ में, तो इतना आपके लिए काफ़ी है। चार पांच पेज लिख देंगे, काम खत्म। नीचे वाला अगर आ, अगर आपको लिखना ही है तो आप उसको पॉज करके स्क्रीनशॉट करके आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप निबंध लिखेंगे तो आपको एग्जामिनर बहुत अच्छा नंबर जरूर देगा। और हाँ, वीडियोस को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।